नमस्कार, आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है आप ही के चैनल में। आज मैं राम लड्डू लेकर के आई हूँ। वैसे तो मैं मूंग दाल का बड़ी बोलती हूँ इसको, पर ये राम लड्डू के नाम से जाना जाता है और उसी के साथ ये हरी मिर्ची का भी पकौड़ी है। तो ये देखिए गोला गोला ये राम मूंग के दाल का बनता है, काफ़ी टेस्टी होता है खाने में और मानिए तो एक तरह से हेल्दी भी होता है। देखिए ये छान रहे हैं भैया, इनके यहाँ का काफ़ी टेस्टी होता है ये राम लड्डू, तो हम लोग अक्सर मंगवाते हैं और वहाँ खाते भी हैं। तो एक बार सारे को फ्राई करके हल्का सा रखे रहते हैं, फिर जब ऑर्डर आता है तो और डार्क फ्राई करके गोल्डन ब्राउन करके निकालते हैं। ये प्लेट में निकाल लिए हैं, प्लेट में लगाते हैं। वो हल्का मूली कद्दूकस किया होता है और मूली का ही पत्ता थोड़ा सा कटा होता है और हरी चटनी मसाला के साथ ये खाने में बहुत ही अच्छा होता है। लगभग सभी कोई खाए होंगे। देखिए ये हरी चटनी डाले हैं भैया, बहुत टेस्टी होता है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनेगा ये। मूंग के दाल को रात भर धो करके उसे करके भींगने के लिए डाल देते हैं और बिल्कुल बारीक पीसते हैं। और देखिए कितना अच्छा लग रहा है खाने में, देखने में सॉरी, तो खाने में भी उतना ही चटपटा है। ये दूसरा प्लेट तैयार हो रहा है, हमने दो प्लेट का ऑर्डर दिया था, तो एक मेरे हाथ में है, दूसरा भैया तैयार कर रहे हैं। तो ये दाल को पीस करके ले आए हैं, ये रात भर भिंगाए हैं मूंग दाल को और इसको पीस लिए हैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के। और अब इसको हाथ से खूब फेंटेंगे नमक डाल करके। देखिए ये फेंट रहे हैं भैया बहुत ही अच्छे तरीके से। ये जितना फेंटा रहेगा राम लड्डू उतना ही टेस्टी बनेगा। भैया फेंटने में लगे हुए हैं, करीब पंद्रह मिनट से ये फेंट रहे हैं भैया। इस बेसन को बोलिए, हाँ बेसन ही बोलेंगे, ये भींगा दाल है। अब इसको छानेंगे थोड़ा थोड़ा डालकर। यहाँ पहले से कई तरह की पकौड़ी रखी है, पालक का, प्याज का, मूली का और राम लड्डू है। इधर ये मूली कद्दूकस किया हुआ है, तो ये हल्का फ्राई करके रख रखे हैं पहले से, और जब ऑर्डर मिलता है तो ये फ्राई करते हैं। तो चलिए दिखाती हूँ कि बना रहे हैं भैया। ये बेसन यहाँ ले आए हैं, लग रहा है ये गाढ़ा थोड़ा इनको ज़्यादा, तो ये थोड़ा और पानी डाल करके इसको थोड़ा सा हल्का गीला सा किए हैं। और इसी में मिर्ची भी फ्राई करेंगे, क्योंकि हम लोग मिर्ची के लिए भी बोले हैं एक एक प्लेट। तो और एक राउंड थोड़ा सा कम फ्राई करके निकाल लेते हैं, फिर दूसरे राउंड में डाल करके फ्राई करते हैं तो काफ़ी कुरकुरा बनता है। ये देखिए मिर्ची तल रहे हैं भैया। इसके बाद ये राम लड्डू डालेंगे। काफ़ी टेस्टी ये मिर्ची भी होता है खाने में।
और इस बेसन में कुछ भी नहीं डला है, बस नमक ही भैया डाले हैं। ये राम लड्डू भी डाल दिए। अब इसको उलट पुलट करके गोल्डन ब्राउन कर लेंगे, फिर प्लेट में निकाल लेंगे। इस तरह ये राम लड्डू या मिर्ची का पकौड़ी सारा कुछ बन जाता है। तो देखिए, और साइड में आप देख रहे हैं मूली का, प्याज का, पालक का, सब कुछ का पकौड़ा है यहाँ पे बना हुआ। ये हो गया। अब इसको थोड़ा सा कम में ही फ्राई में निकाल लिए हैं। अब दूसरे राउंड में फिर से दो मिनट बाद ही डालते हैं। जैसे ये राम लड्डू पहले निकाले थे, अभी फिर डाल रहे हैं। दो मिनट का ही अंतर करते हैं, पर वो का ये दो मिनट के लिए निकाल लेने के बाद दूसरे राउंड में जो डाल करके फिर फ्राई करते हैं, उसी से उसका ओरिजिनल टेस्ट खुल के आता है। काफ़ी कुरकुरा सा होता है। तो ये दूसरे राउंड वाला भी वो डाल रहे हैं और एक मिनट बाद ये मिर्ची और ये दोनों डाल करके निकाल लेंगे, फिर हम लोगों का प्लेट लगाएँगे और मूली चटनी सब डाल करके ये फाइनल है। ये दूसरे राउंड का छान रहे हैं। अब हम लोगों का प्लेट तैयार हो रहा है। ये प्लेट में निकाल लिए हैं भैया, दो प्लेट में लगा रहे हैं राम लड्डू और मिर्ची दोनों। ये मूली डाल रहे हैं कद्दूकस किया हुआ और ये मसाला डाले, अब हरी चटनी डालेंगे भैया। काफ़ी टेस्टी होता है। हमें लगता है कि शायद ही ये कोई नहीं खाए होंगे, सभी खाते ही होंगे, पर सब जगह का कुछ अलग अलग टेस्ट होता है। इनके यहाँ का बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है। तो ये एक प्लेट हमारे हाथ में आ गया है, दूसरा प्लेट और भैया लगा रहे हैं। इस तरह ये राम लड्डू बनकर तैयार हो गया। कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर आप लोग बताइएगा। मैं खाई, बहुत अच्छा लगता है इनका राम लड्डू, तो मैं बोली कि आप लोगों तक भी ये वीडियो पहुंचाऊं। पूरा वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन ऑन कर ले। पहले से जुड़े हैं तो थैंक यू सो मच. उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। एक बार और धन्यवाद आप सबों का।